सभी श्रोताओं को नमस्कार। करवा चौथ की आप सबको हार्दिक बधाई। जिस प्रकार किसी भी कार्य या व्रत को करने के लिए हमें कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, उसी प्रकार करवा चौथ के दिन भी कुछ कार्य हैं जिन्हें भूल कर भी हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से हमें उस व्रत का फल नहीं मिलता। तो आइए जानते हैं करवा चौथ के दिन ऐसे कौन से कार्य हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए। पहला, करवा चौथ व्रत के दिन कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। उजले, भूरे या काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इसके अलावा इस दिन किसी को भी दूध, दही, चावल या उजला वस्त्र दान नहीं करना चाहिए। दूसरा, वैसे तो प्रतिदिन अपने से बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए, लेकिन करवा चौथ के दिन विशेष रूप से बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए। इससे पति की आयु लंबी होती है। तीसरा, करवा चौथ के दिन गलती से भी अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष के बारे में किसी तरह का ख्याल मन में नहीं लाना चाहिए। साथ ही किसी अन्य सुहागन स्त्री को भला बुरा या श्राप देने की गलती भी नहीं करनी चाहिए। चौथा, करवा चौथ के दिन सुहाग की वस्तुएं जैसे चूड़ी, बिंदी और सिंदूर को भूल कर भी कूड़ेदान में नहीं फेंकना चाहिए। साथ ही अगर सुहाग की ऐसी वस्तुएं पहनते समय टूट जाएं तो उसे किसी नदी या तालाब में प्रवाहित कर दें और अपने सुहाग की लंबी आयु की कामना करें। पांचवा, करवा चौथ के दिन सिलाई, कढ़ाई और कटाई ना करें। साथ ही इन सब कामों को करने के लिए कैंची का प्रयोग भी ना करें। करवा चौथ का व्रत रखने वाली महिलाओं को इस दिन समय बिताने के लिए ताश के पत्ते खेलना, चुगली करना और सोना जैसे काम नहीं करने चाहिए। छठा, करवा चौथ के दिन भूल कर भी मांस, मछली, अंडा, मुर्गा आदि तामसिक भोजन नहीं करने चाहिए। ध्यान रखें, इन नियमों का पालन केवल व्रती महिलाओं को ही नहीं बल्कि उनके पतियों को भी करना चाहिए। मान्यता है कि अगर इन सब नियमों का पालन किया जाए तो व्रत व्यर्थ नहीं जाता। तो श्रोताओं, हम उम्मीद करते हैं आप इन 6 नियमों का पालन जरूर करेंगे। जिस प्रकार हर कार्य को यदि नियमानुसार किया जाए तो उसका फल मीठा ही मिलता है, उसी प्रकार करवा चौथ का व्रत रखते हुए अगर आप इन नियमों का पालन करेंगे तो माँ करवा की अनुकंपा आप पर बनी रहेगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम ऐसी ही जानकारी से भरपूर वीडियो लेकर आपके पास दोबारा आ सकें। तब तक के लिए धन्यवाद।